मदुबनी की बिस्फी से विजेपी विधायक हरीभूशन ठाकूर बचॉल ने बड़ा बयान दिया है उन्होंने RSS प्रमुख बोहन भागवत के बयान का समर्थन करते हुए कहा कि हिंदुस्तान में रहने वाले सभी लोग हिंदू हैं और जिने विश्वास नहीं है कि वो हिंदू हैं वो अपना DNA टेस्ट जरूर करा लें बचॉल ने तालीबानी सोच के लोगों को अफगानिस्तान चले जाने की सलाह तक दे दी साथी बचॉल ने OVC पर भी निशाना साथते वे उन्हें बरसाती मिढ़क करार दिया जिन्ना का दूसरा रूप बता दिया और कहा कि भारत में ऐसी सोच के लोगों के दिन अब लच चुके हैं बरसाती मिढ़क की तरह OVC जी अब टटड़ाते हैं और अपना उप्योगता सिद्ध करना चाह रहा हैं अपनी नितागिरी चमकाने के लिए वो दूसरा जिन्ना बनना चाहते हैं इस देश में वो कभी नहीं बन पाएंगे अब भारत 1947 वाली भारत नहीं है इसलामिक करन करना चाहते हैं दुनिया को आतंकवाद के पोसक हैं और उसका जो भी समर्थन करते हैं उनको भारत में रहने का हाक नहीं है वो अफगानिस्तान चले जाएं वहाँ पेट्रॉल डीजल भी सस्ता है मकान भी सस्ता है वहाँ जाकर के देखें तब भारत के बारे में कुछ बोले बीजेपी विधायक अरिभूशन ठाकूर बचॉल के बयान पर आर्जेटी और कॉंग्रिस की प्रतिक्रिया सामने आई और कड़ी प्रतिक्रिया इस बयान पर इनकी तरफ से रखी गई बीजेपी के मानने बिधायक बचाओ जी मंत्वी नहीं बनने से बेचैन है और कार है तालिवानी सोच के लोगों को अफगानिस्तान भेज देना चाहिए टो पहले तो बीजेपी के हिनेता काता थी कि जो बीजेपी को वोट नेग देगा पाकिस्तान बेज दिया जाए कितने को पाकिस्तान नहों ने बेज़ा डवल इंजन की सरकार है बेजकर दिखाना गुलवालकर भी कहते थे कि राजफीटिक सत्ता नहीं, धर्म की सत्ता होनी चाहिए। तालिबान भी यही कहता है धर्म की सत्ता तो दोनों वैचारी गूरुप से समान है। इसलिए उनको लग रहा है कि इन लोगों को अफगानिस्थान चले जाना चाहिए। लेकिन मेरा सु बड़े कबर राजानी पटना सी जहां आप राधी बेखौफ हैं राजानी पटना में जन अधिकार पार्टी के युवा प्रदेश अध्यक्ष और होटल मालिक आनन सिंग उर्फ डबू सिंग को अपराध्यों ने गोली मार दी घटना पाटले कुट्र कॉलानी की है जहां उनके घर के पास सी अपराध्यों ने ताबड तोड पारिंग की जिसमें उन्हें गोली लगती है आनन सिंग को इलाज के लिए फलाल नीची अस्पताल में भरती कराया गया है जहां उनके हालत नाजुक बताई जा रही है यह का जा रहा है कि आप से विवाद में आनन सिंग को गोली मारी गई और बड़ी खबर ओरंगबाद से आ रही है हाईवा और पिक अप वैन के बीच जबरदस टकर हुई है हाईवा और पिक अप वैन आपस में टकराये है हाथसे में दो लोकों की मौत हो कही है चार पुलिस कर्मी भी इस दौरान जखमी हुए हैं सदर इस्विताल में फिलाल इन जखमी लोकों का इलाज इस वक्त होता हुआ NH 149 पर उब्रा ठाना इलाकी की एगटना है जहां हाईवा और पिक अप वेन के बीचे जोरदा टक्कर हुई है हाथसे में दो लोकों की मौत हो गई जबके जोरान चार पुलिस कर्मी जखमी हुए है बगहा में नहरों की सफाई नहीं होने की वच्छ से खिसानों की चिंता इस वक्त बढ़ गई है नहर का अधिकांश हिसा सिल्टेशन की वच्छ से टापू में तब्दील हो क्या है अब जब नहरों में पानी छोड़ा जा रहा है तो बांध तूटने का डर किसानों को सता रहा है किसानों का ये कहना है कि एक दशक से इन नहरों की सफाई हुई ही नहीं और यही वज़य है कि अधिकांश किसान के खेट तक पानी नहीं पहुँच पा रहा किसानों ने विभाग और प्रशासन से मदद की गोहार लगाई है हर खेट तक पानी पहुचाने की सरकार की मोहिम कई इलाकों में दम तुड़ रही है और लगातार नहरों में पानी आने की स्थिति में बांध तूटने की सिकायते भी तमाम आती है तो हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं हम पहुचे हैं फिरूत मुख्य नहर का या तस्वीर हम सामने दिखाने की कोशिश कर रहे हैं तीन सो फिट चोड़े इस नहर की जो तस्वीर हम दिखाने की कोशिद कर रहे हैं यह सिमट कर सो फिट मौज़र हो गया है और एक बड़ा इसका नहर का मुख्य नहर का जो आप देख सकते हैं इसका दो सो फिट करीब पूरी तरह सील्टेशन से तबाह हो गया है तो जाहिर सी पानी बात है कि नहर का पानी जब भी जाएगा आगे के इलाके में पहुंचने में थोड़ी सी परसानी जरूर होगी और यहीं कारण है कि सिल्टेशन के कारण तमाम जगा पर नहरों के बांदों पर दवाव बनता है और लगता नहरों के टूटने की सिकायत आते रहती है दिवाग की लपरवाही है यहां किसानों की समस्याओं को अंद्रेखा कर दिया जाता है नहीं तो इसका बराबर अगर दी सिल्टेशन किया जा तो पानी बढ़ियां से हर खेत तक पहुंचेगी लेकिन यहां आपके सामने है कि तीन सो फीट चोणे नहर में मात्र जल की धा जाने की कोसित करते हैं तक खेतों तक पानी नहीं जा रहा है इसके लिए किसको जिमवार मानते हैं हम जिमवार सरकार को मानते हैं मानते हैं कि मानने सरकार इस पर कोई देख सुन कर नहीं कर रही है कोई इसका परिछर नहीं हो रहा है सरकार से हम कहें के ताकि इसको देख भ और बात पंच नहीं है